नमस्कार। 22 तारीख को जो है भगवान राम की पुनर्स्थापना होने जा रही है। 500 वर्ष बाद ये अवसर आ रहा है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। 12:29 से लेकर 12:30 30.5 तक जो मुहूर्त है वो विशेष रूप से बहुत महत्वपूर्ण मुहूर्त है, क्योंकि सूर्य जो है अपचय अवस्था में है और मंगल और गुरु आपस में राशि परिवर्तन कर रहे हैं। मंगल जो है वो ऊर्जा, एनर्जी, सफलता, शक्ति इत्यादि का स्वामी होता है और गुरु जो है वो सत्ता का, राजा, राजपाट का इत्यादि का जो है महत्वपूर्ण ग्रह माना गया है गुरु जो है। और इस तरह से हम देखें तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण अवस्था में जो है भगवान राम फिर से विराजमान होने जा रहे हैं। बहुत ही अच्छा दिन है वो। और विशेष रूप से ज्योतिषीय संदर्भों में यदि मैं कहूं, क्योंकि मध्याह्न काल में ही श्री रामचंद्र जी का जन्म हुआ था, इसलिए उसी समय ये जो है स्थापना की जा रही है। बहुत ही अच्छा संदेश लेकर आ रहा है और बहुत वर्षों तक चिरस्थायी यह मंदिर जो है रहेगा और भगवान श्री रामचंद्र जी का सीता सहित उनके परिवार सहित आशीर्वाद पूरी की पूरी प्रजा पर बना रहेगा। इस दिन क्या किया जाना चाहिए? इस दिन विशेष रूप से मेरा निवेदन सभी से ये रहेगा कि सुंदरकांड का पाठ करें, रामचंद्र जी की स्तुति करें, राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें और विशेष रूप से रामचंद्र जी से संबंधित जो भी भजन इत्यादि है उनका गुणगान करें। एक और बात मैं कहना चाहूंगा कि गरीबों को भोजन कराएं, बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि प्रजावाहक हैं श्री रामचंद्र जी। तो प्रजा को यदि भोजन मिलेगा तो रामचंद्र जी की एक अलग अनुभूति होगी, उनकी सत्ता की अलग अनुभूति होगी। तो लोगों को भोजन कराएं। विशेष रूप से इस समय पीले तत्वों का दान करें, चना दाल हो गया, केला हो गया, पीले वस्त्र हो गए इत्यादि, इन सब चीजों का दान करें। इससे बहुत लाभ होने की संभावनाएं बढ़ेंगी। रामचंद्र जी के जो स्तोत्र हैं उनका ध्यान करें, रामचंद्र जी के भजनों की स्तुति करें। राम राज जो मेरे पीछे है आप देख पा रहे हैं, ऐसा ही राम राज राम जी के राज तिलक का जो फोटो है उसको लगाकर उसकी पूजा अर्चना करें इत्यादि करने से सभी को निश्चित रूप से लाभ होगा और जीवन में उन्नति का मार्ग प्रशस्त होगा। तो इस तरह से पूजा पाठ, दान इत्यादि करके रामचंद्र जी की प्रसन्नता का पर्याय बनकर हम जीवन में अपनी उन्नति का द्वार खोल सकते हैं। निश्चित रूप से 22 तारीख को ये सब किया जाना चाहिए। नमस्कार।